सर ये पहले वाला ही है ना होमोलोगस सीरीज Homologous series ही कर रहा था।
हाँ वही है वही है। ठीक है, इसमें सब लिख, अगला लिखो कीटोन ग्रुप कीटोन ग्रुप तो कीटोन होता क्या है? पहले तुम समझना, फिर समझना कि इसकी नेमिंग कैसे करते हैं। लिखो कीटोन अब कीटोनिक ग्रुप में होता क्या है तुम समझना। देखो कीटोनिक ग्रुप में क्या होता है कि आपका एक सी होता है जो ओ के साथ डबल बॉन्ड बनाता है और इसके इधर भी कार्बन होता है और इसके इधर भी कार्बन होता है। तो कीटोन ग्रुप चालू ही आपका तीन कार्बन से होता है। मतलब मीथेन और इथेन के साथ तो पॉसिबल ही नहीं है। ये चालू ही किसके साथ होगा? प्रोपेन के साथ। तो याद रखना, कीटोन ग्रुप में क्या होता है? आपका ग्रुप दिखने में ऐसा होता है। मतलब एक कार्बन के साथ ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड है, फिर उसके इधर की तरफ़ भी कार्बन होना चाहिए और उधर के तरफ़ भी कार्बन होना चाहिए और आगे भी कार्बन हो सकता है, लेकिन मिनिमम ये चीज़ तो होनी चाहिए, मिनिमम इतना तो होना चाहिए, तभी वो कीटोन ग्रुप में आता है। और इसका जो नेम है, मैं तुम्हें नेम लिखना भी सिखाऊँगा, name ends with one, O N E. कैसे आएगा मैं तुम्हें बताऊँगा, लेकिन याद रखना कि ये चालू किसमें चालू किससे होगा? Starts with starts with three carbon, मतलब मिनिमम तीन कार्बन तो होने चाहिए, तीन से कम में पॉसिबल नहीं है। तो कोई तुम्हें पूछे कि क्या मिथेनन पॉसिबल है, तो मिथेनन पॉसिबल नहीं है। क्या इथेनन पॉसिबल है, तो इथेनन भी पॉसिबल नहीं है। आपका चालू ही किससे होता है? प्रोपेनन से। तो देखो प्रोपेनन बनाते कैसे, तो प्रोप मतलब तीन कार्बन, वन मतलब कीटोनिक ग्रुप है, तो पहले आप तीन कार्बन बना लो। कीटोनिक ग्रुप है मतलब ऑक्सीजन ये बीच वाले के साथ ही होगा, क्योंकि जिस कार्बन के साथ ऑक्सीजन है उसके दोनों तरफ़ कार्बन होना चाहिए। तो मतलब आपका सी किसके साथ होगा? बीच वाले के साथ। तो अब तुम क्या करो, इसकी ऑक्टेट पूरी करो। तो ये जो लेफ़्ट वाला कार्बन है इसको तीन हाइड्रोजन दे दो, तो इसके सारे बॉन्ड पूरे हो गए, चार बॉन्ड चाहिए। जो बीच वाला कार्बन है इसके देखो चारे बॉन्ड, चारों बॉन्ड पहले से बने हुए हैं, दो कार्बन के साथ दो ऑक्सीजन के साथ, और इस हाइड्रोजन के भी, इस कार्बन के भी तीन हाइड्रोजन लगा दो। तो का क्या फॉर्मूला बना देखो, C H three C O C H three. तो ये किसका फॉर्मूला है? ये फॉर्मूला है आपका प्रोपेनन का। ये किसका फॉर्मूला है? प्रोपेनन का। वापस सुनना, कीटोन ग्रुप में क्या होता है, एक कार्बन के साथ ऑक्सीजन होता है और उसके दोनों तरफ़ कार्बन होना कंपलसरी है, तो मतलब तीन कार्बन तो मिनिमम चाहिए। और इसका नाम किस पे एंड करता है? वन पे, ओ एन ई पे, जैसे प्रोपेनन है ना, ब्यूटेनन, पेंटेनन है ना। तो मैं तुम्हें एक एग्जांपल और दे रहा हूं, एक बार इसको लिख लो। एक तो याद रखना इसमें सफिक्स क्या लगता है, वन। कितने कार्बन मिनिमम होने चाहिए? तीन। जैसे मिथेनन पॉसिबल नहीं है, इथेनन पॉसिबल नहीं है। और ये फंक्शनल ग्रुप दिखने में होता कैसा है ऐसा, तो इसको बना लेना अपनी कॉपी में। और प्रोपेनन का तुम लिख लो, अगला एक एग्जांपल मैं और दे रहा हूं, उसका अगला तुम्हें लगवाना है।
सर एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या है इसका?
इसका ऐसे याद मत कर, इस कीटोनिक ग्रुप के एम्पिरिकल फॉर्मूले याद मत कर। ऐसे तो कितने याद करेगा? खाली अल्केन, अल्कीन, अल्काइन के याद कर ले, बस काफ़ी है। इसका कोई पूछेगा भी नहीं तेरे से। हाँ दिव्य, ये लिखने का तरीका है दिव्य। देख क्या होता है, इसको देखते ही पता पड़ जाता है कि कीटोन है। अगर मान ले मैं इसको ऐसे लिखूं कि C two C three H six O लिख सकता हूँ, क्योंकि तीन कार्बन है, छह हाइड्रोजन है। तो इसको देख के तेरे को पता नहीं पड़ेगा कि ये क्या है, क्योंकि ये तो अल्कोहल भी हो सकता है ना, इसमें ऑक्सीजन है है ना? लेकिन इस तरीके से लिखते तो पता पड़ जाता है हाँ यार, ये पक्का कीटोन है। ये बस लिखने का तरीका है, कुछ नहीं है। ऐसे भी लिख सकते हो इसको। ठीक है? तो अब देखो I hope तुमने लिख लिया होगा तो अब मैं तुम्हें पेंटेनन का मैं लिखवा रहा हूँ, फिर अगला एक क्वेश्चन तुम्हें करना है, ठीक है? तो एक मैं लिखवा रहा हूँ, एक क्वेश्चन मैं पूरा करा रहा हूँ तुम्हें, अगला पूरा क्वेश्चन तुम्हें ही सॉल्व करना है फिर। ठीक है तो क्वेश्चन है ये देखो, मान लो एग्ज़ाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि write chemical formula write chemical formula of butanone and draw two isomers और आपको उसके दो आइसोमर ड्रॉ करने हैं। तो क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ध्यान से सुनो। क्वेश्चन है write chemical formula of butanone and draw two isomer मतलब कोई दो स्ट्रक्चर बना दो उसके। देखो कैसे करते हैं। ब्यूटेनन तो पहले ब्यूटेन में कितने कार्बन होते हैं? चार। मिथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन। तो सी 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 सी। अब कीटोन है मतलब आपको एक कार्बन पे डबल बॉन्ड देना है। तो अपन इस कार्बन पे भी दे सकते हैं, अपन इस पे भी दे सकते हैं। साइड वाले पे नहीं दे सकते हैं, क्योंकि जिस कार्बन पर डबल बॉन्ड लगाओगे, उसके दोनों तरफ़ कार्बन होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपने इस तरीके से लगा लिया। अब आप क्या करो, अब आप इसको सात के ऑक्टेट पूरे करो। तो इस कार्बन को तो आप कितने हाइड्रोजन दे दो? तीन। इस कार्बन का काम तो पूरा है, क्योंकि चारों बॉन्ड बने हुए हैं। इस कार्बन को एक हाइड्रोजन नीचे दो, एक ऊपर दो, और इसको कितने दे दोगे? एक, दो, तीन। तो देखो, इसका इसका फॉर्मूला कैसे बनेगा? देखो सी एच थ्री फिर सी ओ फिर सी एच टू फिर सी एच थ्री है। देखो, इसके तीन हाइड्रोजन, इसके दो, इसके पास ऑक्सीजन, इसके पास तीन। तो कंबाइन करके लिखोगे तो क्या लिखोगे? देखो, चार कार्बन है, हाइड्रोजन कितने? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ। आठ हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है। सी फोर एच और ओ ये आपका क्या बन गया? ये आपका बन गया ब्यूटेनन। इस तरीके से आपका क्या बन गया? ब्यूटेनन बन गया। और इसके दो आइसोमर बनाने तो एक तो मैंने पहले से बना रखा है, एक आप ऐसे बना सकते हो।
आप इसको डबल बॉन्ड ओ दे दो यहाँ पे, और सेम इसके तीन हाइड्रोजन बॉन्ड लगा दो, इसके दो बॉन्ड बने हुए दो हाइड्रोजन लगा दो, इसको देने की ज़रूरत नहीं, इसके चारों बॉन्ड बने हुए और इस पर आप हाइड्रोजन दे दो। ये आपका हो गया।
तो सर इसमें तो सर क्या बोलते हैं केमिकल फार्मूला भी चेंज हो जाएगा ना सर.
नहीं होगा, चेक कर।
C H three C sir C H three C H two C O N C H three.
C H three C H two C O C H three बस ये सीक्वेंस चेंज हुई।
अच्छा सर ये ऑर्डर चेंज कर सकते हैं सर?
हाँ हाँ हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं हो सकता है। ठीक है तो अब तुम ध्यान से सुनो। कीटोन में क्या होता है? कीटोन में आपका एक कार्बन के पास डबल बॉन्ड होता है और उसके दोनों तरफ़ कार्बन होना ज़रूरी है। इसलिए मीथेन हो नहीं सकता, इथेन हो नहीं सकता। चालू किससे होता है ये? प्रोपेन से, क्योंकि प्रोपेन में तीन कार्बन होते हैं, ब्यूटेन में तो हो ही सकता है, पेंटेन में हो ही सकता है। तो अब अगला क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है, इसमें कोई डाउट है तो पूछो। ओके, तो अगला क्वेश्चन तुम्हें करना है, क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन लिखो सब अपनी कॉपी में। Write chemical formula, write chemical formula for hexanone and draw two isomers. तो आपको किसका केमिकल फॉर्मूला लिखना है? हेक्सेनॉन का। हेक्सेनन लिखो, कैसे करोगे, सोल्व करो, लगाओ दिमाग, कैसे आएगा। Write chemical formula for hexanone and draw two isomer. तो हेक्से मतलब कितने कार्बन है? छह, एक दो तीन चार पांच छह। अब कीटोन बनाना है तो एक बार किसी भी कार्बन को डबल बॉन्ड दे दो, ये आ गया, ये कीटोन बन गया। अब सबकी ऑक्टेट पूरी करो, तो इसको हाइड्रोजन दो, इसको हाइड्रोजन दो, इसको तीन देने पड़ेंगे, इसको आपको दो देने पड़ेंगे, इसको मत देना, इसके चारों बॉन्ड पूरे हैं, इसको आपको दो देने पड़ेंगे, इसको वापस आपको दो देने पड़ेंगे, और फाइनल वाले को आपको वापस तीन देने पड़ेंगे। तो चेक करो कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। तो आपके छह तो कार्बन है, बारह हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है, ये आपका बन गया। और दो आइसोमर, तो देखो एक स्ट्रक्चर तो बना ही रखा है, एक और कैसे बनाओगे? आप पहले छह कार्बन लगा दो और आप बस इस ऑक्सीजन को कहीं और शिफ्ट कर दो, जैसे यहाँ शिफ्ट कर दो। अब आप पूरी करोगे तो भी आपका यही फॉर्मूला आने वाला है। तो कीटोन में होता क्या है, आपके एक कार्बन पे डबल बॉन्ड होता है ना, उसके दोनों तरफ कार्बन होना जरूरी है। चालू होता है ये प्रोपेनॉन से, खत्म किस पे होता है इसका नाम वन पे। ये होता है आपका कीटोनिक ग्रुप। किसी को कीटोनिक ग्रुप में कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, किसी को कीटोनिक ग्रुप में कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो।
कोई भी डाउट है तो क्लियर कर लो, वरना इसको लिख लो।
सर ये कीटोनिक ग्रुप होमोलॉगस सीरीज है ना?
ये सारे होमोलोगस ही है यार। जैसे तेरा C four H eight O था तो तेरा अगला वाला देखना आएगा C five H ten O और इसका अगला वाला आएगा तेरा C six H twelve O देख अपना आया ना? तो हर दो कंजिक्यूटिव के बीच में सी एच टू का डिफरेंस है। इसलिए सबके सब होमोलोगस सीरीज़ ही है। ठीक है? तो अब मैं नेक्स्ट ग्रुप पे आ रहा हूँ। नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में एल्डिहाइड ग्रुप टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में एल्डिहाइड ग्रुप और अब तुम सब समझना एल्डिहाइड ग्रुप दिखने में कैसा होता है।
सर ये सब सब ये सब फंक्शनल फंक्शनल ग्रुप्स है ना सर?
हाँ ये सब फंक्शनल ग्रुप है। देखो एल्डिहाइड ग्रुप में ये वाला होना ज़रूरी है कि कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ होगा, जिसे कीटोन में क्या था? कीटोन में दोनों तरफ़ कार्बन का होना ज़रूरी था। यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे एक तरफ़ आपका H होगा, दूसरी तरफ़ आपका H भी हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है। लेकिन एल्डिहाइड ग्रुप में ये वाला स्ट्रक्चर होना ज़रूरी है कि एक कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ है और एक हाइड्रोजन है। इधर आपका कुछ भी हो सकता है, इधर आपका कार्बन भी हो सकता है, हाइड्रोजन भी हो सकता है। वापस सुनना, एल्डिहाइड ग्रुप में क्या होता है, आपका ये वाला यूनिट होना ज़रूरी है। यूनिट मतलब एक कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ होगा और एक हाइड्रोजन होगा। और एक जो बॉन्ड बन गया ना, ये आपका कार्बन भी हो सकता है, आपका हाइड्रोजन भी हो सकता है। लेकिन अगर ये वाला पार्ट है तो मतलब वो कौन सा ग्रुप है? एल्डिहाइड ग्रुप। और इसका जो नाम होता है ना, इसका नाम एंड होता है अल पे, ends with al, A L al. जैसे इसमें आपका सबसे पहला जो जो फॉर्मूला बनता है वो बनता है मिथेनल। तो मिथेनल क्या होता है? देखो एक कार्बन है, उसको डबल बॉन्ड ओ और एच दे दो, तो अल है मतलब एल्डिहाइड है, मतलब ये वाला यूनिट तो पक्का होगा। लेकिन मिथेन, मिथ मतलब एक ही कार्बन हो सकता है, वो तो पहले से है, तो इधर आप क्या दे दो? हाइड्रोजन। तो आपका मिथेनल का फॉर्मूला क्या है? एच सी एच ओ, है ना। जैसे मैं तुम्हें एक और एग्जांपल देता हूं, फिर तुम्हारा डाउट लेता हूं। जैसे मान लो तुम्हारे एग्जाम में आया इथेनल, इथेनल, तो आपको क्या करना है, आगे अल लिखा हुआ है मतलब एल्डिहाइड है, तो सी डबल बॉन्ड ओ करके एच तो लिख दो, फिर इथ है मतलब एक कार्बन और हो सकता है, तो एक कार्बन साथ में जोड़ दो, तो इस कार्बन की ऑक्टेट पूरी करो, तो इसकी ऑक्टेट पूरी करोगे तो तीन हाइड्रोजन आ जाएँगे, तो आपका फॉर्मूला क्या बनेगा? C H three C H O. तो ये कौन सा आ गया? इथेनल। तो ये वाला कार्बन भी तुम्हें काउंट करना है, तो मिथेनल में एक कार्बन, इथेनल में दो कार्बन, तो इसको अपन और कैसे लिख सकते हैं? दो कार्बन है तो सी टू, हाइड्रोजन कितने? चार, तो C two H four O ऐसे भी लिख सकते हैं। लेकिन इस तरीके से लिखोगे ना तो आपको पता पड़ जाता है कि ये एल्डिहाइड है। सी एच ओ अगर है मतलब ये क्या है? एल्डिहाइड है। और एक और तरीका क्या है पता करने का, इसका नाम जो होता है ना वो अल पे खत्म होता है। इसमें क्या सफिक्स है? अल, ठीक है? तो और एल्डिहाइड ग्रुप में क्या क्या यूनिट होना कंपलसरी है? ये वाली यूनिट मतलब एक कार्बन हो, उसके साथ ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड हो और एक तरफ़ हाइड्रोजन हो। इसके दूसरी तरफ़ कुछ भी हो सकता है। कार्बन भी हो सकता है, हाइड्रोजन भी। जैसे मिथेनल में देखो हाइड्रोजन था, इथेनॉल में देखो क्या था, कार्बन था। ठीक है? इसमें कोई डाउट है तो पूछो, वरना अगला वाला स्ट्रक्चर तुम्हें ही बनाना है।
सर मिथेनल का वो आइसोमर बन सकता है?
नहीं बन सकता, कैसे बनेगा? एक बन सकता है, थोड़ा अजीब सा बनेगा वो। मैं मैं मिथेनल का अपन ट्राई कर सकते हैं, but I don't think ethanol का बन सकता है।
इथेनल का तो
सर मिथेनल का कैसे बनेगा सर?
हाँ वो एक्चुअली फिर इसका साइक्लिक साइक्लिक बनाने की कोशिश कर सकता है, और तो कैसे बनेगा?
एक तरफ हाइड्रोजन एक तरफ हाइड्रोजन।
साइकिल भी नहीं बनेगी इसमें तो।
सर इथे सर इथेनल में तो ओ उस वाले कार्बन को दे देंगे ना सर।
एक बार रुको, एक बार लिख लो इसको, एक बार लिख लो, मैं मिथेनल का तुम्हें बता के बताता हूँ कैसे बनेगा।
सर इथेनल का सर इथेनल में तो ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड इस वाले कार्बन पे शिफ्ट करना है ना।
नहीं, वो एक ही हो जाएगा ना, फिर इसका मतलब क्या है? वो उल्टा हो जाएगा, इसका स्ट्रक्चर तो वही रहेगा, एक ही बात हो जाएगी ना।
सर एक ही तो बात है सर उसको थोड़ी गिनेंगे।
मैं मिथेनल का तो मैं सोच के बताता हूँ, कोई साइकिल बन सकती है शायद, देखता हूँ, अगर इथेनल का तो और भी बन जाएगा, मिथेनल का मुश्किल है।
तो सर इथेनल का भी बता देना एक बार। सर इथेनल का भी बता दोगे सर एक बार?
एक बार मैं रुक, मैं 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 कॉपी में करके तुम्हें बता,
सर इसमें डबल बॉन्ड नहीं हो सकता ना सर एल्डिहाइड और इसमें कीटोन में?
हो सकता है ना, जैसे अब मीथेन इथेन में तो पॉसिबल नहीं है, प्रोपिनल हो सकता है, ब्यूटिनल हो सकता है। मैं आ रहा हूँ, मैं कराता हूँ एक क्वेश्चन, पहले एक क्वेश्चन तुम सिंपल वाला सॉल्व करो।
सर उसमें कीटोन में भी हो सकता है सिंगल बॉन्ड।
हाँ केटोन, लेकिन आता नहीं है तुम्हारे कोर्स में, मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप नहीं है, सिंगल फंक्शनल ग्रुप ही है, इसलिए तुम टेंशन मत लो इतनी। पर तो भी मैं तुम्हें एक क्वेश्चन कराता हूँ, रुको अभी। तो एक क्वेश्चन लिखो अपनी कॉपी में, write chemical formula, write chemical formula for butanal, butanal and draw its structure. आपको खाली स्ट्रक्चर बनाना है, एंड ड्रॉ इट्स स्ट्रक्चर। तो अब तुम सब ध्यान से सुनना, खासकर आकाश, आप सब ध्यान से सुनना। तो क्वेश्चन है, write chemical formula for butanal and draw its structure. देखो एक तो आगे अल लिखा हुआ है, मतलब ये एल्डिहाइड है, ब्यूटेन मतलब चार कार्बन है। तो आप क्या करो, चार कार्बन बनाओ और एक कार्बन पे डबल बॉन्ड ओ लगा के एच लगा दो, क्योंकि अगर एक तरफ हाइड्रोजन है और डबल बॉन्ड ओ है मतलब वो एल्डिहाइड है। अब क्या करो, सबकी ऑक्टेट पूरी करो, तो इधर हाइड्रोजन आएगा, इधर हाइड्रोजन आएगा, इधर आएगा, यहाँ पे आपका हाइड्रोजन आएगा, इधर हाइड्रोजन आएगा, यहाँ पे आपका हाइड्रोजन आएगा, इधर हाइड्रोजन आएगा। चेक करो क्या बना है, देखो C H three, C H two, C H two, C H O, ये आपका बन गया ब्यूटेनल, है ना। और इसका एक और तरीके से क्या देखो, कितने कार्बन है, देखो चार कार्बन है, हाइड्रोजन कितने हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन।
सर।
हाँ पूछो।
सर यहाँ पे जो एल्डिहाइड वाले ऐसे बनाते हैं इसमें सर अ, ये कैसे पता चलेगा कि हाइड्रोजन कितने लगाना है?
देख, किसी भी कार्बन के चार बॉन्ड पूरे होने चाहिए। जैसे देख, ये कार्बन है तो इसका एक बॉन्ड तो ये हाइड्रोजन के साथ, एक बॉन्ड कार्बन के साथ और दो बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ। तो देख, इस कार्बन के चारों बॉन्ड हो गए तो ये पूरा हो गया। अब जैसे ये वाला कार्बन था तो पीछे एक बॉन्ड है, इधर एक बॉन्ड है, लेकिन दो अभी भी मिसिंग है तो वहाँ पे मैंने हाइड्रोजन फिट कर दिए। जैसे इधर वाला कार्बन था, इसने एक ही बॉन्ड बना रखा था तो मैंने इसके साथ तीन हाइड्रोजन फिट कर दिए। तो देखो कैसे भी करके चार बॉन्ड लगाने, कार्बन की वैलेंसी पूरी करनी है।
सर तो वैलेंसी पूरी करने में जितने लग जाएँगे उसमें उतने ही फॉर्मूले में भी डाल लेना।
हाँ उतने ही फॉर्मूले में भी डालने
ओके सर।
ठीक है? तो ये आपका स्ट्रक्चर बन गया और ये आपका ब्यूटेनल बन गया। किसी को ब्यूटेनल में कोई डाउट है तो पूछो।
सर आइसोमर कैसे बनेगा सर इसका?
इसका आइसोमर तो बना सकता है ना, देख, ऐसा बना ले I think C C C और एक कार्बन नीचे भेज दे और डबल बॉन्ड ओ और एच और अब पूरा कर ले। हाइड्रोजन
सर ये अपन एक्स्ट्रा पढ़ रहे हैं क्या?
क्या चीज़?
सर ये वाला सर क्योंकि बुक में तो नॉट टू बी टेस्टेड दे रखा है।
बुक में?
सर बुक में तो ये वाला नॉट टू बी टेस्टेड दे रखा है।
नॉट टू बी टेक्सटेड भाई homologous series सात है।
tested sir टेस्टेड
homologous सीरीज़ सात है, सातों पढ़ लो यार। अब उसमें भी तुम विभाजन कर दोगे कि क्या है, क्या नहीं है।
सर
पढ़ लो तो एक ही तो बाकी है। पर इसके बाद वाली तो है।
सर इसको ऐसे सर इसको डबल बॉन्ड है ना दूसरी तरफ़ ट्रांसफ़र करके भी तो कर सकते हैं
हाँ पूछो।
नहीं सर।
जैसे अपन पहले कर रहे थे सर।
डबल बॉन्ड दूसरी तरफ़ कहाँ ट्रांसफ़र करना है तेरे को?
सर जैसे अभी अपन ने इस वाले में है ना फोर्थ वाले कार्बन पे डाला तो उसको फ़र्स्ट वाले कार्बन पे करेंगे तो भी वो आइसोमर ही कहलाएगा।
फ़र्स्ट वाले पे मत कर। देख, फोर्थ वाले को तू फ़र्स्ट पे
हाँ
सर थर्ड पे करेंगे तो हो जाएगा।
करेगा तो बात एक ही है। तू खाली फॉर्मूले को उल्टा कर रहा है।
तो सर
तू खाली स्ट्रक्चर को उल्टा लिख रहा है है ना?
सर थ, तो थर्ड पे कर देंगे तो आइसोमर हो जाएगा सर।
और बीच वाले किस पे?
थर्ड पे
देख तू बीच बीच वाले पे तो कर नहीं सकता।
थर्ड बोल रहा है सर।
अगर तू बीच वाले, देख तू बीच वाले पे करके देख, बीच वाले पे करके देख, क्या तेरा फॉर्मूला बनता है क्या?
हाँ सर बीच वाले कार्बन हाँ सर होगा ही नहीं।
देख, करके देख, वैसे ये वैसे ये कीटोन बन जाएगा, वैसे ही क्या बन जाएगा?
एच आएगा ही नहीं सर।
कीटोन बन जाएगा।
हाँ सर।
लेकिन चेक कर, तू इसको पूरा भर के देख, क्या तेरा यही फॉर्मूला आ रहा है क्या?
बन जाएगा। नहीं सर नहीं आएगा।
हाँ तो बस वो वो ध्यान रखना। जैसे देख मैंने क्या पे किया, मैंने क्या किया, देख मैंने इस तरीके से किया।
सर इसमें सर ब्रांच डी बनानी पड़ेगी ना।
हाँ ये ब्रांच बना के कर सकते ना, आइसोमर बन गया देख ब्रांच बना के।
ओके सर।
ठीक है, लेकिन अगर तुझे आइसोमर पूछे तो आइसोमर में ज़रूरी नहीं कि एल्डिहाइड का आइसोमर एल्डिहाइड ही हो, तो कीटोन भी बना सकता है अगर बन रहा है तो।
Okay sir.
ठीक है? तो अब
सर इसमें यही आ रहा है सर फॉर्मूला.
आ रहा है, इसमें आ रहा है ये वाला?
Yes sir three three six और सर इसमें टू.
चार, पाँच हाँ बन रहा है ना? तो बस तो आपके ब्यूटेनल का आइसोमर ब्यूटेनन हो गया, है ना? कोई दिक्कत नहीं, बंद हो गया। आइसोमर का मतलब है कि केमिकल फॉर्मूला सेम होना चाहिए, स्ट्रक्चर अलग हो सकता है। तो आपका फंक्शनल ग्रुप भी अलग हो सकता है, टेंशन मत लो, आपका फंक्शनल ग्रुप भी अलग हो सकता है। तो इसके दो आइसोमर बन गए, देखो एक तो ये वाला और एक ब्रांच वाला।
सर
हाँ पूछो।
सर आपने जो अभी ये बनाया ना इसमें पर सर एल्डिहाइड वाला स्ट्रक्चर तो वहाँ कहीं दिख नहीं रहा।
हाँ हाँ, ये नीचे ये रहा, ये देख।
नहीं सर ये इसके नीचे वाला जो स्ट्रक्चर है ये।
हाँ ये ये एक्चुअली आकाश ने अभी ज्वाइन किया ना, ये कीटोन है, इसके जस्ट पहले मैंने कीटोन पढ़ाया था।
यस सर.
अगर कार्बन के दोनों तरफ, हाँ ये कीटोन बन गया।
सर तो आप एक बार सर आप एक बार मेरी एक्स्ट्रा क्लास लेके पढ़ा दोगे क्या?
हाँ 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 एक्चुअली अभी लेट ज्वाइन किया, मुझे पता पड़ ही गया था, देखो कीटोन समझ में नहीं आएगा, पर देखो एल्डिहाइड तो क्लियर हुआ ना,
हाँ सर वो तो हो गया।
ठीक है। तो एक बार नेक्स्ट लिखो, लास्ट है ये, लिखो अपनी कॉपी में कार्बोक्सिलिक एसिड। अब कार्बोक्सिलिक एसिड में देखना आपकी कौन सी यूनिट होना कंपलसरी है, ये वाली। एक कार्बन लेना, डबल बॉन्ड ओ और साथ में आएगा OH। ये एक जो बॉन्ड बन गया ना, इधर आपका हाइड्रोजन भी हो सकता है और कार्बन भी हो सकता है। इसका जो नाम होता है वो किस पे खत्म होता है? एंड्स विथ ओइक एसिड, जैसे मिथेनोइक एसिड, इथेनोइक एसिड, तो इसका नाम किस पे खत्म होता है? इस पे, ओइक एसिड पे। और इसमें ये वाली यूनिट होना कंपलसरी है, मतलब एक कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ हो और एक बॉन्ड OH के साथ बने। इधर आपका कुछ भी हो सकता है, जैसे आपका सबसे पहला है मिथेनोइक एसिड, तो मिथेन मतलब एक कार्बन हो सकता है, तो एक कार्बन लगाओ डबल बॉन्ड ओ OH, तो इधर आपका खाली H ही आ सकता है, क्योंकि एक और कार्बन जोड़ोगे तो वो दो कार्बन हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पे मिथेन लिखा हुआ है एक ही कार्बन, तो ये मिथेनोइक एसिड है। और इसका फॉर्मूला क्या है? H C O O H। देखो एच सी एक नीचे वाला एक साइड वाला ओ ओ एच। उसी तरीके से अगर मैं तुम्हें पूछूं कि बताओ इथेनोइक एसिड का फॉर्मूला क्या होगा, तो इथेनोइक एसिड में दो कार्बन हो सकते हैं, तो पहले दोनों कार्बन लगाओ और एक को एसिड बना दो, और इस कार्बन की ऑक्टेट पूरी करो वैलेंसी, तो तीन हाइड्रोजन लगा दो, तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा? C H three C O O H, ये बना। इस कार्बन के तीन C H three C O H. तो वैसे मिथेनोइक एसिड को याद रखना फॉर्मिक एसिड बोलते हैं। फॉर्मिक एसिड मतलब जब है ना तुम्हें वो मधुमक्खी डंक मारती है, हाँ बी स्टिंग वगैरह में आपका फॉर्मिक एसिड होता है।
Sir bee sting वाला।
इथेनोइक एसिड को विनेगर बोलते हैं, विनेगर लिख लो अपनी कॉपी में, ये इनके कॉमन नेम्स है।
सर
हाँ पूछो।
सर
सर ये जो मिथेनॉइक एसिड है उसमें H भी आ रहा है और O भी आ रहा है तो फिर वो तो एल्डिहाइड ग्रुप का भी पार्ट हो गया।
हाँ मैं मैं यही सोचा था कोई पूछ क्यों नहीं रहा है, क्योंकि अगर तुम इधर देखोगे ना इस तरफ तो तुम्हें ये एल्डिहाइड दिखेगा। लेकिन क्या होता है बेटा कि इन फंक्शनल ग्रुप में ना एक वो होती है आ, क्या बोलते हैं उसको, वो होता है ना कि किसको पहले देखेंगे तो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड सबसे ऊपर आता है।
सर बट एल्डिहाइड में तो सर एक तरफ सी या ओ होना चाहिए इसमें तो ओ एच है ना दूसरी तरफ।
देख सी सी एच ओ बन रहा है तो उसमें अपन बोलते ऐसे ही है कि आपकी एक यूनिट ये होनी चाहिए। तो अपने को दिखने में लगता है कि एल्डिहाइड हो सकता है, लेकिन देखो चेक करना है कि दूसरी तरफ क्या है। तो देख दूसरी तरफ यहाँ पे तेरा क्या आ रहा है, ऑक्सीजन आ रहा है। याद है मैं जब तेरे को एल्डिहाइड पढ़ाया था, एक सेकंड रुक, एल्डिहाइड, तो देख यहाँ पे मैंने क्या ऑप्शन रखा था, ये देख क्या ऑप्शन रखा था, सी या एच का। लेकिन अब तो इसमें आके देख यहाँ पे तेरा सी के एक तरफ क्या है, ओ है।
Yes sir.
ओके।
तो अगर आपका ये वाला यूनिट है तो आपका कौन सा है, कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर सी एच ओ है तो एल्डिहाइड है, और दोनों तरफ सी है तो वो कीटोन है। ठीक है, तो अब तुम ध्यान से देखो, तुम मुझे इसका फॉर्मूला लिख के बताओ इसका। तो क्वेश्चन लिखो अपनी कॉपी में, write chemical formula, write chemical formula and draw structure of, and draw structure of butanoic acid. तो आपको ब्यूटेनोइक एसिड का स्ट्रक्चर बनाना है और केमिकल फॉर्मूला लिखना है। चेक करो कैसा आएगा, लिखो अपनी कॉपी में, लिखो सब। ब्यूटेनोइक एसिड, ब्यूटेन मतलब चार कार्बन है, तो पहले अपनी कॉपी में चार कार्बन बना लो। फिर एसिड है तो लास्ट वाले कार्बन को डबल बॉन्ड ओ और ओ एच बना दो एक बार। अब सबकी ऑक्टेट पूरी करो, मतलब सबकी वैलेंसी पूरी करो। तो इसको तीन हाइड्रोजन दे दो, इसको दो हाइड्रोजन दे दो, इसको भी दो हाइड्रोजन दे दो, इसको जरूरत ही नहीं है, इसके चारों बॉन्ड पूरे। तो ये क्या हो गया, C H three C H two C H two C O H. और इसको छोटे फॉर्म में लिखोगे तो कितने कार्बन है, चार। हाइड्रोजन कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ तो हाइड्रोजन है, और ऑक्सीजन कितने, दो, तो C four H eight O two.
Sir अगर हम इथेनॉइक एसिड में भी ऐसे लिखते तो वो भी सही होता।
सही होता, कोई दिक्कत नहीं है। कई लोग लिखते हैं उसको ऐसे ही लिखते हैं, पर इस तरीके से लिखते हैं ना तो अपने को पता पड़ जाता है कि एसिड है। और इसका एक आइसोमर कैसे बनाओगे सोचो, इसका एक आइसोमर, आइसोमर मतलब फॉर्मूला ही होना चाहिए, स्ट्रक्चर कुछ और होना चाहिए। कैसे बनाओगे सोचो,
नीचे सर ब्रांच में कर देंगे एक सी को सर बीच में।
आप ब्रांच में कर सकते हो। आप तीन कार्बन ऐसे लगा लो, एक कार्बन नीचे लगा लो, और इसको डबल बॉन्ड ओ और ओ एच दे दो, और एक हाइड्रोजन यहाँ दे दो, एक हाइड्रोजन यहाँ दे दो, एक यहाँ, एक दो तीन और चार पाँच छः, सातवां नीचे और आठवां यहाँ पे आ जाएगा। देखो सेम फॉर्मूला आएगा।
सर ओ को बीच वाले में किसी में थर्ड या सेकंड में करते तो भी हो जाता ना।
हाँ एक बार करके देखना। इस ओ को है ना तो इसको देखिए, इसको केटोन में तो कन्वर्ट नहीं कर सकता, इसको एल्डिहाइड अल्कोहल में भी कन्वर्ट नहीं कर सकता, क्योंकि उन सब में एक एक ऑक्सीजन होता है, लेकिन यहाँ पे दो ऑक्सीजन है।
सर ओ एच ऊपर लगा देंगे।
कहाँ पे?
सर ओ एच ऊपर की तरफ।
ऊपर की तरफ कहाँ पे लगाएगा ऊपर? अच्छा वो, हाँ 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 ठीक है, एक बार लगा के लगा के मुझे लिख के भेजना।
सर लेफ्ट वाले में लेफ्ट।
तो क्या सोच रहा है?
सर इसको सर इसको एक बार C H three C H वापस सी एच थ्री सर इसको लिखेंगे कैसे एक बार बता देना।
हाँ इसको इसको लिखना ऐसे ही, इस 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 वाले फॉर्मूले को तो ऐसे नहीं लिख पाएगा, इसको सीधा ऐसे ही लिखना,
ऐसे लिखेंगे ओके सर।
ठीक है। तो इसके साथ तुम्हारे फंक्शनल ग्रुप खत्म होते हैं। तो कल अपन ने कौन से पढ़े थे? Alkane, alkene, alkyne, halo alkane, alcohol, और आज हमने क्या पढ़ा? कीटोन, एल्डिहाइड, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ये तुम्हारे होमोलोगस सीरीज है। तो आपको इन सब में क्या पता पड़ना चाहिए कि कौन सी यूनिट देख के, तो जैसे मान लो मैं तुम्हें यूनिट दे दूं तो यूनिट देख के तुम्हें पता पड़ना चाहिए कि ये है तो एसिड होगा, सी एच ओ है तो एल्डिहाइड होगा, ओ एच है तो अल्कोहल होगा, अगर क्लोरीन, ब्रोमीन, फ्लोरीन, आयोडीन है तो आपका हेलो अल्केन होगा, डबल बॉन्ड है तो अल्कीन होगा, ट्रिपल बॉन्ड है तो अल्काइन होगा। तो ये सब तो यार तुम्हें याद रखना पड़ेगा, है ना, ये सब आपको याद रखना पड़ेगा। आइसोमर्स तुम्हें बनाने सीखने पड़ेंगे, है ना। अब एक चीज और है, फिर तुम्हारे डाउट्स लूंगा मैं, तो लिखो अपनी कॉपी में। वैसे ही यार ये टॉपिक नहीं आता है, मतलब इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है, लेकिन फिर भी लिख लो कि डायमंड और ग्रेफाइट का कंपैरिजन। तो डायमंड आपको नेचर में फ्री स्टेट में मिलता है, मतलब आप जमीन खोदोगे आपको डायमंड मिल जाएगा, पत्थर। हाँ, डायमंड बेसिकली एक भाटा होता है, जहां पे कोल ज्यादा होता है वहीं पे डायमंड भी मिलता है तुम्हें, तो फ्री स्टेट में मिलता है। ग्रेफाइट भी नेचुरली होता है, लेकिन उसको यूज करने के लिए मैन्युफैक्चर करना पड़ता है, मतलब जमीन से ग्रेफाइट मिलता है पाउडर फॉर्म में, लेकिन फिर उसको यूज करने के लिए अपने को मैन्युफैक्चर करना पड़ता है। डायमंड आपका पत्थर के फॉर्म में ही मिलता है, ठीक है। डायमंड दुनिया का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है, मतलब जितने भी हाईफाई कटर बनते ना, जिससे आप बड़ी बड़ी चीजें काटते हो, उस कटर में आप डायमंड लगाते हैं। डायमंड बहुत ज्यादा हार्ड होता है, it is the hardest natural substance known. और ग्रेफाइट नहीं होता, ग्रेफाइट सॉफ्ट होता है, ग्रीजी होता है। जैसे आपकी पेंसिल की जो वो होती है ना, आप पेंसिल यूज करते हो, बीच में जो ब्लैक कलर का होता है, आप हाथ से तोड़ सकते हो उसको, वो इतना हार्ड नहीं होता। ग्रीसी, ग्रीसी मतलब उसको वह हाथ स्लिप करता है। तुम कभी देखना, तुम अगर कभी पेंसिल से रगीटे पाड़ना अपनी कॉपी में और अपना हाथ उस पर अपनी उंगली लेके जाना, आपका हाथ स्लिप करेगा, बहुत स्लिपी होता है वो। तीसरा वाला ठीक है, ये तो नहीं याद करोगे तो भी इतना डिफरेंस नहीं है। चौथा वाला डायमंड ट्रांसपेरेंट होता है, इसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है। आपका ग्रेफाइट ब्लैक कलर का होता है और ओपेक होता है, तुम्हें पता है ग्रेफाइट तो ब्लैक कलर का ही होता है, रोज देखते हैं अपन पेंसिल के अंदर।
डायमंड आपका non conductor of heat and electricity है, ये सबसे बड़ा डिफरेंस है। Graphite is a good conductor of heat and electricity ठीक है? ये वाला डिफरेंस याद मत करना, इसका कोई मतलब नहीं है, इसको भी याद मत करना, इसको भी याद मत करना। लास्ट वाला देखो इट अकर्स इज़ ऑक्टाहेड्रल इसका शेप कैसा होता है? ऑक्टाहेड्रल इसका शेप कैसा होता है? हेक्सागोनल तो इसका हेक्सागोनल है तो इसके पास क्या होता है? एक इलेक्ट्रॉन इसको एक्स्ट्रा मिल जाता है है ना? इस केस में एक भी इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा नहीं है, इसलिए ये आपका non conductor of heat and electricity है और इसके स्ट्रक्चर के कारण ग्रेफाइट के स्ट्रक्चर के कारण वो good conductor of heat and electricity है। तो ये लिख लो अपनी कॉपी में। वैसे इसके आने के चांसेस कम है, लेकिन तो भी लिख लो। लिख लो, ये नोट्स तो वैसे ही मैं तुम्हें भेज दूँगा। सारे तो देखो, अब तुम्हारा काम क्या है, ध्यान से सुनना। अब मैं तुम्हें एक होमोलोगस सीरीज़ का, देखो लास्ट क्लास वाला रिकॉर्डिंग भी भेजा है मैंने तुम्हें, आज का रिकॉर्डिंग भी मैंने करके भेज दूँगा तुम्हें तुम्हें। तुम्हें एक दस बारह क्वेश्चन का मैं होमोलोगस सीरीज़ का शीट भेज रहा हूँ तो तुम्हें आज के आज शाम तक भेजूँगा तो वो तुम्हें सॉल्व करनी है। मतलब मैं तुम्हें क्वेश्चन दे दूँगा कि write chemical structure of pentanoic acid hexanoic acid and draw its two isomer या फिर एमसीक्यू भी हो सकता है कि आपको आइडेंटिफाई करना है कि इसमें से कौन सा कौन सा फंक्शनल ग्रुप है है ना? तो वो मैं निकाल के पास्ट ईयर क्वेश्चन से निकाल के तुम्हें भेज दूँगा, ठीक है? इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो यार।
सर
हाँ पूछो।
सर आप पिछली क्लास की और इस क्लास की रिकॉर्डिंग भेज दोगे क्या?
रिकॉर्डिंग तो हाँ भेज दूँगा। पिछली क्लास की तो मैंने भेज दी थी आकाश यार, चेक करना।
Okay sir.
ये लिख लो, ये टेबल वैसे भी मैं तुम्हें भेज दूँगा। तो एक तो तुम आइसोमर बनाना सीखना और एक तुम फंक्शनल ग्रुप आइडेंटिफाई करना सीखना, है ना? कि एल्डिहाइड कौन सा है, कीटोन कौन सा है, कार्बोक्सिलिक एसिड कौन सा है, अल्कोहल कौन सा है, आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है, ठीक है? तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग basically ionic bond, covalent bond पढ़ेंगे, काफी लोगों को डाउट है उसमें, और मैग्नेटिज्म के डाउट्स लूँगा मैं, और करंट का रिवीजन चालू करूँगा मैं, ठीक है? चलो ओके यार।
Thank you sir.